नमस्कार मैं हूँ पूजा पुनेठा और आप सुन रहे हैं बाल खबरनामा इंडिया फोर चिल्डन की तरफ से बाल खबरनामा में आपका स्वागत है आज 26 मार्श 2022 है और दिन चरिवार है आईए पहले नज़र डालते हैं हेड्लाइन्स पर चाहिल पॉर्नोग्राफी देखने पर अब पुलिस करेगी गिरफतार हिजाब समर्थक छात्रों को नहीं मिलेगा दुबारा परिक्षा का मौका बाल यौन सोशन के मामले में एक सो तीन साल के बुज़ुर को पंदरा साल की सजा माने की मासूम बेटी की गला दबा कर हत्या बिहार के बाका में आठ साल की बच्ची के साथ दरिंदगी गंभीर अपरादों के बाबसूद बच्चे के खिलाफ वयसकों की तरह नहीं किया जा सकता मुकत्मा बच्पन बचाओ आंदोलन ने आठ दिनों में 41 मजदूरों को कराया मुक्त कुशिनगर में चार बच्चों की जहरेली टौफी खाने से मौत त्रिपुरा में बलादकार के आरोपी की पिटाई से हत्या केरिल हाई कोट ने प्रोडक्शन हाउस को शिकाय समिती बनाने का दिया आदेश बाल बंदूआ मजदूर के साथ आप्राकतिक यौना चार अब ख़बरे विस्तार से शुरुआत करते हैं कुछ राश्टिये और शेत्रिये ख़बरों से पिशले दो साल में इंटरनेट का प्रयोग सबसे जादा बढ़ा है इंटरनेट पिर बच्चों से संबंदित अश्लील वीडियो, फिल्मों और कंटेन की मांग सबसे जादा हो रही है बच्चों के खिलाफ अप्राग भढ़ने की मुख्य वज़ा यह भी है लेकिन अब ऐसा नहीं होगा और अगर आप इंटरनेट पर पॉन वीडियो, फोटो, अश्लील कंटेन्ट देखते या अप्लोट करते हुए पक्ड़े जाते हैं तो राजस्तान पुलिस इसके खिलाफ एक्शन लेगी पुलिस खास सॉफ्ट्वियर की मदद से इसकी निगरानी कर रही है पक्ड़े जाने पर पहले तो आपको समझाया जाएगा लेकिन यदि फिर भी आप नहीं मानते हैं तो गिरफतारी की जाएगी हिजाब भुद्दा ठंडा होने का नाम नहीं ले रहा है करनाटक में बारवी क्लास के सेक्रो चात्र चात्राओं को अब प्रैक्टिकल एक्जाम में बैठने का दूसरा मौका राज्य सरकार नहीं देगी उलेकनी है कि इन छात्र छात्राओं ने सिक्षन संस्थानों में हिजाब पहने की अनुमती नहीं मिलने को लेकर विरोध प्रदर्शन में भाग लिया था और एक्जाम का बहिशकार किया था लेकिन वही अब दुबारा प्रेक्टिकल एक्जाम आयोजित करने की मांग कर रहे है तमिल नानु की तिरुवल्लुवर कोट ने एक एतिहासिक फैसला सुनाते हुए 2008 में एक नावालिक का यौन सुशन करने वाले एक बुज़ुर को 15 साल की सजा सुनाई है तिरुवल्लुवर की महिला अदालत ने दोशी को पीडित महिला को जुर्माने के तौर पर 50,000 रुपे भी देने का आदीश किया है उधर जालंधर की नूर महिल में पॉक्सों की एक विशेश अदालत ने एक साल चार महा की बच्ची से बलातकार करने के आरोप में 52 साल के एक व्यक्ति को 20 साल की कैद और 5 लाख रुपे जुर्माने की सजा सुनाई है पीडितों को मिल रहे न्याए से अदालतों के प्रती लोगों का भरूसा जगेगा दिल्ली के मालविय नगर ठाना के चिराग दिल्ली गाओं में एक बेटी की चाहत ने एक मा को हैवान बना दिया मा ने पहले अपनी दो मा की मासूम बेटी की गला दबा कर हत्या कर दी उसके बाद उसे पास पड़े ओवन में डाल दिया दिल्ली पुलिस ने बच्ची की मा डिमपल और पिता गुलशन कौशिक को हिरासत में ले लिया है वहीं बिहार के बाका के चांदन ठाना इलाके में मात्र आच साल की मासूम को अगवा करके उसके साथ गैंग रेप किया गया वहीं उसकी हत्या कर दी गई हत्या के बाद उसकी आँखे भी फोड़ दी गई पुलिस ने तीनों लोगों को गिरफतार कर लिया है मासूमों के साथ जिस तरह से दिन प्रती दिन हैवानियत भड़ रही है वे इंसानियत को शर्मसार करते हुए प्रतीत होती है पिछले सक्ता के भीतर बॉंबे हाई कोट ने अपने दो एहम पैसलों के जरिये बाल अधिकारों के दाइरे को बढ़ाने का काम किया है अधालत ने औरंगबास से जुड़े एक मामले की सुनवाई करते हुए ये फैसला दिया है कि कंबीर अपरादों के बाबसूत बच्चों के खिलाफ वयसकों की तरह मुकदमान नहीं चलाया जा सकता अपने दूसरे फैसले में आधालत ने कहा कि एक गोद लिया हुआ बच्चा अपने दत्तक माता-पिता की जाती की पहचान का हगदार है इसी आधार पर अधालत ने गोद लिखुए बच्चे को गोद लेने वाली मा की जाती से जुड़ा प्रमान पत्र जारी करने का निर्देश दिया है बच्चपन बचाओ आंदोलन ने दिल्ली पुलिस और सरकारी एजेंसियों के सहयोग से हर्याना, गुजरात, राजिस्थान, तमिलनाडू और आंधर प्रदेश के विभिन उध्योगों से आट दिनों में 36 बाल मजदूरों को मुक्त कराया है सभी मुक्त बाल मजदूर कठिन और गंभीर परिसितियों में काम कर रहे थे और बिहार, उत्तर प्रदेश और जारखन के रहने वाले हैं नियोकताओं के खिलाफ FIR दर्ज कर ली गई है उत्तर प्रदेश के कुशी नगर में चार बच्चों की टौफी खाने से मौत हो गई इन में से तीन बच्चे एक ही परिवार की है जबकि एक बच्चा पड़ोसी के परिवार का है टौफी में जहरीला प्रधात मिले होने की आशन का व्यक्त की गई है पुलिस ने मामले में हत्या का मुकद्मा दर्च कर जाच शुरू कर दी है घटना की राज्य के मुख्य मंत्री ने जाच करने वा परिवार को आर्थिक सहायता देने का आदेश दिया है त्रिपरा के धलाई जिले में महिलाओं के समू ने बलातकार के आरोपी की इतनी पिटाई की कि उसकी मौत हो गई ये घटना राज्य के गंडा चेरा थाना चेत्र की है उलेकनी है कि 46 साल के आरोपी ने अपनी मा के साथ एक धार्मिक कारिक्रम में आई पास साल की बच्ची को पास के जंगल में ले गया और उसके साथ तुशकर्म किया और बच्ची को मौके पर ही छोड़ दिया केरर हाई कोट ने कारिस्थर पर महिलाओं के यौन उत्पीडन, रोपधाम, निशेद, निवारण, आदेनियम 2013 के अनुसार फिल्म निर्मान इकाईयों को एक आंतरिक शिकायस समयती बनाने का निर्देश जारी किया है उलेकनिये है कि कोट ने विमिन सिनेमा कलेक्टिव की ओर से दायर जनहित याचिका पर यहे आदेश जारी किया है बिहार के दर्भंगा से एक नाबालिक को चूड़ी बनाने के लिए जैपुर ले जाया गया वहां मालिक और उसकी पत्नी बच्चे की बरवरता पूरवक पिटाई करते थे उसे आदा पीट भोजन दिया जाता था जब बच्चा अपने घर जाने की गोहार लगाता तब ब्लेट से उसके शरीर को कई जगहों से कार दिया जाता आरोपी शराब की नशे में उसके साथ आपराकतिक यौरा चार भी करता पुलिस को शिकायत मिलने पर उसने चूड़ी बनाने के औजार सहित सारे उपकरण जब कर लिये गए आएए अब रुक करते हैं कुछ अंतराश्टी ख़बरों की ओर कट्टर पंतीस सबसे पहले महिलाओं के हक हकूप को रौनते हैं अफगानिस्तान की तालिबन सरकार इसके लिए कोख्यात रही है वर्तमान में जब पूरी दुनिया में आदी आबादी के अधिकारों को सुनिश्चित करने की बयार चल रही है वही तालिबान ने तीन दिन पहले लड़कियों के माध्यमिक स्कूलों को फिर से खोलने की कुछ ही घंटों बाद अचानक बंद करने का आदीश दे दिया अफगानिस्तान के लिए ये कोई नई बात नहीं है ऐसा वहाँ इसलिए बार बार किया जा रहा है ताकि लड़किया हतो साहित होकर घर की चार दिवारी में कैद हो जाए खबर है कि जब स्कूल का शटर गिराया जा रहा था तब लड़कियों की आखें वहाँ नम थी एक महिने में जारी रूसी हमले में यूकरेन में सबसे जाधा बच्चे तबाह हो रहे हैं मारी यूपोल में तीन बच्चों की प्यास से मौथ हो गई UNICEF का दावा है कि अब तक 15 लाग युक्रेनी बच्चे भेगर हुए हैं और 112 बच्चों की मौत हो चुकी है यानि हर सेकिंड में एक बच्चा रिफ्यूजी बनने को मजबूर है UNICEF का दावा ये भी है कि इन बच्चों की खरीद फरोद भी हो सकती है आईए आज में आपको उस बहादर लड़की की एक सहासे कहानी से आपका परिचे कराती हूँ जिसका वीडियो आज कल खुब वाइरल हो रहा है जारकन की अबरक खादानों में धीबरा चुन्ने का काम करने वाली वे क्रान तिकारी बेटी छटी क्लास में पढ़ती है लेकिन शाशन प्रशाशन को जब ललकारना शुरू करती है सब के कान खड़े हो जाते हैं कोरोना महमारी में कामकाज बंध होने के कारण वे धरने पर बैठी हुई है और मजदूरों के बच्चों की पढ़ाई लिखाई की मांग कर रही है वे सवाल करती है कि क्या प्रधान मंत्री, S.P. और D.S.P. की बेटियों को पढ़ लिखकर अफसर बनने का अधिकार है हमको अनपढ रहकर मजदूर बनने का बच्ची की ललकार और सवाल स्परशन देश प्रतीत होते हैं कि देश में दो नियम नहीं चल सकते रोटी, खेल, पढ़ाई, प्यार उनका भी उतना ही अधिकार है जितना प्रधान मंत्री, S.P. और D.S.P. की बेटियों का बच्ची का तेवर हाशे के लोगों की प्रेणा का शोत है जिसके बगेर वे अपने अधिकारों को प्राप्त नहीं कर सकते बच्ची तब तक धरने पर बैठे रहने की बात करती है जब तक की उसकी मांगों को मान नहीं लिया जाता बच्ची की ओच से भरी आवाज हमें या आश्वस कराती है कि ले मशाले चल पड़े हैं लोग मेरे गाओं के अब अधिरा जीत लेंगे लोग मेरे गाओं के बच्चों की खबरों को जानने के लिए अगले हफ़ते इसी समय शरिवार को फिर से सुने बाल खबर नामा तब तक के लिए इंडिया फॉर्ट चिल्डरन की तरफ से मैं अपनी संपाद के टीम गाविता सुर्भी, पंकर चौदरी, आशुतो इश्नेमा और रोहिश्रिवास्तव की तरफ से आपसे इजाद़ चाना झाल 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